हेलो फ्रेंड्स गुड़ मॉर्निंग सुप्रभाद विल्कम बैक टू माइ चैनल आई होप यौल आज डूइंग गूड तो फ्रेंड्स यहां पे सुबा के साड़े पांच पिछ रहे थे और मैं उठ चुकी थी मैंने अपना डेली रूटीन फ्रेशन अप वगयारा हो लिया और उसके बाद फिर मैं बाहर जो है टहलने के लिए आ गई थी और क्योंकि मौसम जो है अच्छा था सुबा तो मैं टहल रही थी और एक्सरसाइश कर रही थी और मेरे जो कॉलोनी में अंकल अंटी हैं वो लोग करते हैं तो वही भी कुछ आस थोड़ी बहुत जो है बहुत बात नोकि अपनी हाइट को सुदा आरेक्सराइश कर रही थी उसके बात फिर मैं अंदर आ चुकिती और मेरे टेबल जो का फे मैसी हुआ पाला था तो मैं अपने टेबल को रिएरेंज कर रही थी कि बात यह मैंना टेबल अरेंज के बाद मैंने सबसे पहले अपना वो टू डू स्ट जो है वो बनाया एना हम्साफ मेण चामरे चाल टार्गेट cup अ उसमें जो में foiकस था वो ठाइशmap मुझे किसी भी हाल में ancient history complete ही करनी है मैं इस चक्कर में रह जाती हूं क्योंकि मुझे ऐसा लगता ना मैं पढ़ रही हूं फिर बूर रही हूं फिर मैं वापस दिल जाती हूं वह चीजे फिर से पढ़ने लगती हूं तो इसलिए मुझे थोड़ा सा time लगता है लेकिन आज मै ancient history खतम ही कर दूंगी और उसके बाद फिर medieval history मैं start कर दूंगी किसी भीयाल में अगर मुझे थोड़ा सा काम भी है क्योंकि हो सकता गाउं जाना पड़े तो अगर मैं वहाँ चली गी तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत रह जाए तो मैं लेकिन कल तक मैं पक्का है ancient history कल के कुछ motivated चीज़ सुना देती हूं कुछ करना है तो डट कर चल थोड़ा दुनिया से हट कर चल लीग पर तो सभी चल लेते हैं कभी तिहास को पलट कर चल बिना काम के मुकाम कैसा बिना मिनत के दाम कैसा जब तक ना हासिल हो मंजल तो राह में आराम कैसा अर्जुन सा निसान रख वन में ना कोई बहाना रख लच्छ सामने है बस उसी पर अपना ठीकाना रख तो फ्रेंट्स यहां पर बताया गया है कि अगर आपको सोच लेते हैं तो फिर वो आप डिटर्माइन रहिए आप उस चीज़ पर डटे रहिए कि मुझे ये करना ही है किसी हाल में करना है लाइन है ना अरजुन सा निसाना रख तो बिलकुल वैसे ही जैसे अरजुन ने केवल मचली की आँख देखी थी बाकि उनको कुछ नहीं दिखा था वैसे हमें भी केवल अपना लच्छ देखना है उसके आस पास की चीज़ों से बिलकुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है त झाल